हम लोग एनालिसिस करेंगे सीडीएसएल स्टॉक का और देखेंगे सीडीएसएल में हम लोग को फ्यूचर में क्या टारगेट देखने मिल सकता है, स्टॉक का सपोर्ट कहाँ पे और रेजिस्टेंस कहाँ है। आज के दिन हम लोग को स्टॉक में क्लोजिंग देखने मिला है जो कि 1898 रुपीज़ का है, जो कि उन्नीस सौ रुपये के नीचे ही क्लोजिंग आज के भी दिन देखने मिल रहा है। तो क्या स्टॉक यहाँ से नीचे की तरफ हम लोग को एक अच्छा खासा करेक्शन दिखा सकते हैं या फिर ऊपर की तरफ हम लोग को एक अच्छा खासा टारगेट देखने मिल सकता है? चलिए बात करते हैं। स्टॉक ने मोमेंटम करना दिखाया था जो कि लगभग तेरह सौ रुपये के पास से था, वहाँ से एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ हम लोग को मूव मिला उन्नीस सौ तक का, वहाँ से स्टॉक अब कंटिन्यूसली उन्नीस सौ के नीचे लगभग ट्रेड कर रहा है। तो क्या स्टॉक यहाँ से ऊपर जाएगा? स्टॉक का पास का एक सपोर्ट लेवल है, किसी ने अगर इन्वेस्ट कर रखा है तो अठारह सौ का एक स्टॉप लॉस है। अगर स्टॉक अठारह सौ रुपये के नीचे अगर निकलता है तो स्टॉक में नीचे की तरफ हम लोग को मोमेंटम देखने मिल सकता है, जो कि स्टॉक फिर से सत्रह सौ से लेकर सोलह सौ तक भी आ सकता है। लेकिन जब तक स्टॉक अठारह सौ रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है, स्टॉक एक पॉजिटिव रेंज में है, तो अल्टीमेट ऊपर की तरफ हम लोग को मोमेंटम दिखने मिलेगा जब अगर एक बार उन्नीस सौ के ऊपर अगर स्टॉक फाइनली ट्रेड कर देता, सॉरी क्लोजिंग दे देता है जो कि डेली चार्ट पे, तो एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ टारगेट देखने मिलेगा, जो कि पहला टारगेट होगा सीडीएसएल में 2500 जो कि पच्चीस सौ रुपये का रहेगा, और दूसरा थोड़ा लॉन्ग टर्म टारगेट रहेगा जो कि 3000 का रहेगा। स्टॉक अगर 3000 के ऊपर अच्छा खासा ट्रेड किया तो स्टॉक में पैंतीस सौ तक का भी लेवल देखने मिल सकता है फ्यूचर में। तो किसी ने इन्वेस्ट कर रखा है तो एक प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ काम करें, जो कि यहाँ पे सपोर्ट लेवल स्टॉक का अठारह सौ रुपये निकल के आते तो अठारह सौ रुपये के नीचे अगर स्टॉक निकलता है तो स्टॉक में थोड़ा गड़बड़ का बात हो जाएगा, क्योंकि स्टॉक में एक एम पैटर्न बन जाएगा और फिर हम लोग को नीचे की तरफ एक गिरावट देखने मिल सकता है। तो स्टॉक में इन्वेस्ट करके रखें जो कि अठारह सौ का स्टॉप लॉस लगा के अठारह सौ के नीचे, और टारगेट रहेगा स्टॉक में जो कि रहेगा पच्चीस सौ तक का और तीन हज़ार रुपये तक का। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको कोई दूसरा स्टॉक का एनालिसिस करना है तो नीचे स्टॉक का नाम कमेंट करें।